दुमका को यूं ही नहीं कहा जाता प्रेम की नगरी। दुमका जो हर मामले में है अलग, जो देता है प्यार का संदेश। जहां नफरती के हर मंसूबे हो जाते हैं फेल। बड़ा बांध छठ पूजा समिति एक उदाहरण पेश कर रही है, जिन्होंने पक्ष और विपक्ष के नेताओं को एक बैनर तले ला दी। बड़ा बांध छठ पूजा समिति को Johar News की तरफ से सलाम। बता दें कि दुमका बड़ा बांध में वर्षों से छठ पूजा होता आ रहा है। ऐसे में इस बार का छठ पूजा कई मानों में खास है, क्योंकि कोरोना के बाद ये दूसरी बार है जब छठ पूजा बड़े धूमधाम से यहाँ पर मनाया जा रहा है और बहुत ही अच्छी तरीके से यह यहाँ पर सजावट होती है। यहाँ की जो सजावट है वो देखने लायक है। लेकिन इस बार बड़ा बांध में छठ पूजा कई मामलों में खास है, क्योंकि बड़ा बांध छठ पूजा पहली बार एक उदाहरण पेश कर रही है, जहाँ पर तमाम पक्ष और विपक्ष के नेताओं को एक बैनर तले लाया गया है। इसमें झारखंड के मुखिया मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, दुमका के सांसद सुनील सोरेन, दुमका विधायक बसंत सोरेन और दुमका के पूर्व विधायक पूर्व कल्याण मंत्री लुइस मरांडी को एक बैनर के तले लाया गया है। ये एक उदाहरण है जहां पर एक बैनर के अंदर इन्हें लाया गया है। ये एक उदाहरण पेश कर रही है बड़ा बांध छठ छठ पूजा समिति, जो बता रही है जब नेताओं को बड़ा बांध छठ पूजा समिति एक बैनर के तले ला सकता है तो ये नेता भी तमाम जो है उनके जनता को भी एक छत के नीचे ला करके प्यार मोहब्बत का संदेश दे सकती है।